गुड आफ्टरनून छात्रों, जैसा कि आपको पता है Radio टीवी के छात्रों को, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स के छात्रों को कि दो फरवरी को उनका एग्ज़ाम है, प्रैक्टिकल परीक्षा, और 400 नंबर का है और एग्ज़ामिनर 11-12 के आसपास आ जाएंगे, तो 11 बजे आप आ जाएं तो ज़्यादा बढ़िया है। और फाइल और चार्ट, जिनके पास फाइल चार्ट मैंने बनवाई है वो लोग अपना लेके आएँ। और एक छोटा और एक दो छोटा दो बड़ा क्वेश्चन आपको शायद लिखने को रहेगा, तो कॉपी रहेगा। तीसरा टॉपिक आता है मौखिक सवाल पूछने का। तो मौखिक में कॉमन जो प्रश्न पूछे जाते हैं, पूछ लेते हैं एग्जामिनर, वो अगर मैं अपने अनुभव से कहूँ तो देखिए, जैसे कि एंटीना क्या है, तो एंटीना क्या है, एंटीना इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल को कैच करता है और कैच करके आपके टीवी को देता है। आजकल मोबाइल के अंदर ही एंटीना है, तो इसलिए मोबाइल आपका सिग्नल डायरेक्ट कैच करता है। मल्टीमीटर क्या है, मल्टीमीटर मतलब कई चीज़ को मापने वाली चीज़। मल्टीमीटर को आपने क्लासरूम में भी देखा है और किसी भी इलेक्ट्रॉनिक की दुकान में चले जाइए तो मल्टीमीटर आपको मिल जाएगा। इसके अंदर एक लाल और एक काला दो रहते हैं। लाल वाले को निगेटिव, काले वाले को पॉजिटिव बोलते हैं। और उससे हम रेजिस्टेंस मेजर करते हैं और डीसी वोल्ट मेजर करते हैं, एसी वोल्ट मेजर करते हैं, डीसी करंट मेजर करते हैं, और कोई तार टूटा है कि नहीं टूटा है, कनेक्टिविटी कहते हैं, तो कनेक्टिविटी मेजर करते हैं। तो मल्टीमीटर के बहुत से कार्य होते हैं, जैसे डॉक्टर के आला के बहुत से कार्य होते हैं। एलईडी बल्ब के बारे में बताएं तो साहब, इसके अंदर एक ब्रिज डायोड के अंदर सर्किट लगी रहती है, ब्रिज डायोड के आगे रेजिस्टेंस लगा रहता है, जो कि दो सौ बीस वोल्ट को रेजिस्टेंस का काम प्रतिरोध है, कम कर देता है, और जितने वाट का बल्ब है उतना आगे भेजता है एसी। और ब्रिज डायोड इसके अंदर जो लगा रहता है वो ब्रिज डायोड एसी को डीसी में बदल देता है। तो ब्रिज डायोड में चार डायोड लगाए जाते हैं, तो ब्रिज डायोड बनता है। ये भी आपने पढ़ा है। डायोड क्या है जान ही गए, एसी को डीसी में बनाना। संधारित्र क्या है, संधारित्र मतलब कैपेसिटर। कैपेसिटर आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका। कैपेसिटर का मतलब हुआ कि आवेश को संचय करने वाले उपकरण को हम संधारित्र कहते हैं। और वो गोल गोल आप देखें हैं क्लास में। और प्रतिरोध क्या है वो भी आपने देखा होगा, जो धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न करे, आर से इसको दिखाते हैं और संधारित्र को कैपिटल सी से दिखाते हैं। कैपिटल सी आप यहाँ इस तरह से भी।